पिछले कुछ सालों में मफलर यूनिट में काफी बूम आया है। थंडी हर साल होती है वहाँ वूल से बने मफलर को अच्छी मांग होती है। वूल से बने कपड़ी की खासियत ये होती है कि वो हमारी तवचा को थंडे से प्रोटेक्ट करते है। मफलर्स गले में पहना जाता है, जो ना केवल ठंड से बचाता है, साथ ही में पहनावे को अच्छा लुक भी देता है। मफलर्स आज बहुत सारे कलर्स और अलग-अलग वराइटी में भी दिखाए देते हैं। इसलिए आज मेडी यानि महराश्टर इंडस्ट्री इस डवलप्मेंट इंस्टिट्यूट आपके लिए वुलन नेटेड मफलर मैनुफाक्ट्रिंग बिसनस पर एक खास डॉक्यमेंटरी लेकर आए है। रॉव माटेरियल इस व्यवसाई के लिए वुलन यान्स, डाइट अक्राइलिक्स, सेविंग फ्रेट्स, एम्रोइडरी और स्टिकर्स, लेबल्स और पैकेजिंग माटेरियल की अवशक्ता होती है। प्लांट एंड मशीनरी इस व्यवसाई के लिए लगने वाली मशीन कुछ इस प्रकार हैं, हैंड ओपरेटेड सर्कुलर्स, निटिंग मशीन, ओवर लॉक मशीन, सीविंग मशीन, कटिंग टेबल, सिजर्स, इलेक्टिक प्रेस, इत्यादी मशीन की आवशक्ता होती है। सेट किया जाता है। इन बॉबिन्स को निटिंग मशीन पर लगाकर धागो को निटेट कपड़े में बनाया जाता है। निटिंग मशीन खास ऐसे ही कपड़े बनाने के लिए पहचानी जाती है। फिर इन लंबे कपड़ों की मशीन से अलग किया जाता है और जरूरत की अ अवश्यक लंबाई में काटा जाता है। इन मफलस के अंत की तरफ ओवरलॉक मशीन से स्टिचिंग की जाती है और फाइनली जरूरत की अनुसार, स्टिकल्स, एम्रॉइडरी या लेबल्स लगाकर पैक किया जाता है और मार्केट में बेचने के लिए भेजे जाते हैं। इस प्रकार आज हमने वुलन नीटेड मफलस मैनिफाक्चरिंग बिसनेस की जानकारे ली। अगर आप भी इस व्यवसाय को आसानी से शुरू करना चाहते हैं, तो किसी भी प्रकार की एक्सपर्ट एडवाईस के लिए मीडी को संपर्ग करें। हमें संपर्ग करने के लिए स्क्रीन पर ये वेब साइट पर भेटे या नंबर पर भी कॉंटाइट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर करके हमारे यूटूब चैनल मिडी उद्योग विश्व को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें।